Target with P S Parihar channel में आपका स्वागत है। सुबह के इस वीडियो में ऐसी सूचनाएं होती हैं जो विभिन्न समाचार पत्रों पर छाई हुई होती हैं और विद्यार्थियों के लिए आवश्यक होती हैं। तो आइए शुरू करते हैं और देख लेते हैं कि आज के समाचार पत्रों में विद्यार्थी जीवन से संबंधित कौन-कौन सी सूचनाएं हैं। तो वीडियो को जल्दी से लाइक कर दें, शेयर कर दें और जिन छात्रों ने चैनल को अभी भी सब्सक्राइब न किया हो तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लें ताकि आप लोगों को इसी प्रकार की ऑथेंटिक अपडेट से सबसे पहले मिलती रहे। आगे बढ़ने से पहले एक सूचना है उन विद्यार्थियों के लिए जो विद्यार्थी बिहार पीसीएस की तैयारी कर रहे हैं अथवा यूपीपीसीएस की तैयारी कर रहे हैं अथवा यूपीपीएससी की RO/ARO भर्ती की तैयारी कर रहे हैं, वे सभी अभ्यर्थी यूपीपीएससी वाला के इस प्लेटफॉर्म पर आकर के अपनी तैयारी पूरी कर सकते हैं। यहाँ तैयारी करने के लिए वो सारी चीजें आपको मिलेंगी जो आपको चाहिए, जैसे लाइव वीडियोज मिलेंगे, रिकॉर्डेड वीडियोज मिलेंगे, पीडीएफ सामग्री मिलेगी, current affairs मिलेगा, पीवाईक्यू एनालिसिस मिलेगा। और यहाँ पर देख सकते हैं आप लोग RO/ARO के लिए समीक्षा 2.0 के नाम से एक बैच लॉन्च हो गया है। प्री कम मेंस के लिए फीस रखी गई है मात्र बारह सौ निन्यानवे रुपए और इसमें अगर आप लोग एक कोड का प्रयोग कर देंगे PSP200 तो आप लोगों को दो सौ रुपए की छूट भी मिल जाएगी। इसी प्रकार से उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग की आने वाली वैकेंसी पीसीएस 2024 के लिए आप लोग अगर तैयारी करना चाहते हैं तो यहाँ पर हिंदी बैच लॉन्च हुआ प्रथम 2.0 के नाम से और इसकी फीस रखी गई है मात्र चार हजार चार सौ निन्यानवे रुपए और इसमें भी अगर आप लोग एक कोड का प्रयोग कर देंगे PSP500 तो आप लोगों को पाँच सौ रुपए की और अतिरिक्त छूट मिल जाएगी। बीपीएससी में भी आप लोग इस कोड का प्रयोग कर सकते हैं और बीपीएससी की फीस भी चार हजार चार सौ निन्यानवे रुपए है। ये बाइलिंगुअल बैच है, हिंदी और इंग्लिश दोनों में पढ़ाई होगी। भारत की सर्वश्रेष्ठ शिक्षकों की टीम है जो आपको पढ़ाएगी और उचित मार्गदर्शन भी देगी, गाइडेंस भी देगी कि किस तरीके से आप लोग एग्जाम को क्रैक कर सकते हैं। सारा का सारा स्टडी मटेरियल आप लोगों को फिजिक्स वाला यानी कि यूपीपीएससी वाला के एप्लीकेशन पर मिलेगी और ये जो इसकी लिंक है वो मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स और कमेंट बॉक्स दोनों जगह उपलब्ध करा दी है, तो आप लोग जाकर के आज ही इस ऑफर का लाभ ले सकते हैं। चलिए शुरू करते हैं और सबसे पहले एक न्यूज है उसके बारे में चर्चा कर लेते हैं, बेरोजगारी पर चर्चा कर लेते हैं, क्योंकि सरकारें बड़ा-बड़ा दावा करती हैं। और ये तस्वीर जो आप देख रहे हैं ये झारखंड के कैबिनेट मिनिस्टर हैं, राष्ट्रीय जनता दल के इकलौते विधायक हैं, गठबंधन की वहां पर सरकार है और इनका नाम है सदानंद भोक्ता और ये उनके बेटे हैं मुकेश भोक्ता। और चर्चा इस बात को लेकर के है कि अभी हाल ही में सिविल कोर्ट में फो-, फोर्थ ग्रेड यानी चपरासी की भर्ती का परिणाम जारी हुआ है, जिसमें कुल 19 पद हैं। 19 पद में तेरहवें पद पर तेरहवें नंबर पर मुकेश का नाम है। ये देख सकते हैं आप लोग, मुकेश कुमार भोक्ता और पिताजी का नाम स-, श्री सत्यानंद भोक्ता एसटी। बहुत सारे लोग कहेंगे कि अ, कोई भी काम बुरा नहीं होता है, अगर चपरासी की नौकरी भी कर रहा है तो इसमें कोई बुरी बात नहीं है। और एक बात और बता दूं, मैं आगे की बात बताऊंगा आप लोगों को पूरी। तो मुकेश का जो चयन है वो चपरासी के पद पर हुआ है, साथ में जो मुकेश का चचेरा भाई है, इनका जो भतीजा है, उसका भी चयन इसमें हुआ है, वो प्रतीक्षा सूची में है। और इसी तरीके का एक मामला अभी कुछ दिन पहले उत्तर प्रदेश में भी आया था। आप लोगों ने देखा होगा कि उत्तर प्रदेश में भारतीय जनता पार्टी के एक प्रवक्ता हैं उनकी बेटी का चयन बिहार शिक्षक भर्ती में हुआ था। तब इन्होंने एक ट्वीट किया था कि माता रानी की कृपा से बेटी का चयन बिहार शिक्षक भर्ती में हुआ है। तब राष्ट्रीय जनता दल और विपक्ष ने निशाना साधा था कि नहीं, किसी की कृपा से नहीं हुआ है, इनका चयन तेजस्वी यादव और नीतीश कुमार की कृपा से हुआ। अगर वो वैकेंसी नहीं निकालते तो आपकी बेटी का चयन शिक्षक भर्ती में नहीं होता। जैसे कि ये भाजपा सरकार भी प्रदेश में बड़े बड़े दावा करती है और इनके खुद के बच्चों का चयन दूसरे राज्यों में होता है और यही चीज आप आज झारखंड में देखने को मिली। झारखंड के कद्दावर नेता जो श्रम मंत्री हैं, उनका बेटा जो चपरासी पद पर नियुक्त हुआ है। बात यह की कही जा रही है कि झारखंड सरकार ने चुनावों के पहले कहा था कि हम पांच लाख लोगों को रोजगार देंगे, लेकिन वहां पर वैकेंसीज नहीं निकाली जा रही हैं और सात लाख रजिस्टर्ड बेरोजगार हैं, साढ़े तीन लाख से ज्यादा विभिन्न विभागों में पद रिक्त। अगर किसी का बेटा या कोई भी व्यक्ति हो अपनी पहचान बनाना चाहता है, अपनी योग्यता के दम पर नौकरी करना चाहता है, पिता से अलग कुछ काम करना चाहता है, तो उसको यहाँ पर अवसर ही नहीं मिल रहे हैं। और अंत में जो भी वैकेंसी आती है, चाहे वो चपरासी की हो, चाहे वो क्लर्क की हो, चाहे जो वैकेंसी हो, वो वहां पर आवेदन करता है। और इस मंत्री की अगर हम लोग बात करें जो कैबिनेट मिनिस्टर हैं, ये इसके पहले भी मंत्री रह चुके हैं, दो हज़ार तीन चार की बात है, ये कई पार्टी में भी रह चुके हैं। और आप खुद समझिए कि जो आदमी पंद्रह साल पहले भी मिनिस्टर रह चुका हो तो निश्चित तौर पर उनका जो बेटा होगा वो उच्च शिक्षित होगा। अब इसको लेकर के झारखंड मुक्ति मोर्चा के विधायक यानी उन्हीं की सरकार के विधायक ने खुद सवाल उठाया है और कहा है कि पांच लाख रोजगार देने का वादा झारखंड सरकार ने किया था और साढ़े तीन लाख पद रिक्त हैं, आखिरकार भर्तियां क्यों नहीं निकाली जा रही। और यहाँ पर सोशल मीडिया में तो हंगामा होता ही रहा, साथ में झारखंड की विधानसभा में भी इसको लेकर के हंगामा हुआ। जैसे यहाँ पर लिखा हुआ है कि झारखंड में गृह विभाग में तिहत्तर हजार नौ सौ अड़तीस पद खाली हैं, स्कूली शिक्षा विभाग में एक लाख पद रिक्त हैं, जिसमें से प्राथमिक के बहुत सारे पद रिक्त हैं, स्वास्थ्य विभाग में पैंतीस हजार तीन सौ बाईस पद रिक्त हैं, कृषि विभाग में पैंतीस सौ पद रिक्त हैं, विधि विभाग में चार हजार, पेयजल विभाग में तीन हजार चार सौ चौसठ पद रिक्त हैं। झारखंड के बहुत सारे छात्रों से बात होती है और उनका भी यही कहना है कि जो हाल उत्तर प्रदेश का है वही हाल झारखंड का भी है। झारखंड सरकार बड़े बड़े दावे करती है मगर जमीनी हकीकत बहुत खराब है, यहाँ से कोई वैकेंसी नहीं निकल रही है। और ये जो फोटो आप देख रहे हैं ये वही वही कैबिनेट मिनिस्टर हैं जिनके बेटे का चयन चपरासी के पद पर हुआ है। अगली सूचना है रोजगार के सवाल पर आज जुटेंगे बेरोजगार। कैबिनेट ने शिक्षा सेवा चयन आयोग की नियमावली, बात उत्तर प्रदेश की हो रही है, मगर आयोग के गठन के लिए अधिसूचना जारी नहीं की जा रही है। इस पर बेरोजगार युवकों में सख्त नाराजगी है। रविवार को बेरोजगारों ने अपनी मांगों को लेकर के आगे के अभियान के लिए सलोरी दुर्गा पूजा में संवाद कार्यक्रम का आयोजन किया गया है। इसमें चर्चा के बाद आगे की रणनीति तय की जाएगी। युवा मंच के अध्यक्ष अनिल सिंह ने कहा कि प्रदेश सरकार शासकीय माध्यमिक विद्यालयों में एलटी और प्रवक्ता के पदों पर भर्ती का विज्ञापन जारी करने में लापरवाही कर रही है। अध्यक्ष ने कहा कि लोकसभा चुनाव की अधिसूचना में कुछ महीने ही शेष हैं, ऐसे में रिक्त पदों को भरने के लिए भर्ती प्रक्रिया शुरू करने के बजाय प्रदेश सरकार आचार संहिता जारी होने का इंतजार कर रही है और इसी वजह से चयन प्रक्रिया शुरू करने में लेट लतीफी की जा रही है। संयुक्त युवा मोर्चा केंद्रीय टीम के सदस्य युवा मंच के संयोजक राजेश सचान ने कहा कि प्रदेश सरकार केवल बयानबाजी कर रही है।
राजेश सचान ने मांग किया कि प्रदेश सरकार स्पष्ट करे कि एलटी पुलिस प्राथमिक शिक्षक भर्ती पूरी करने को लेकर के उसकी आचार संहिता से पहले क्या रोड मैप है और इस बात को लेकर चर्चाएं कि सारी सारी जो वैकेंसीज हैं वो फंसाने की साजिश कर रही है उत्तर प्रदेश सरकार। और फिर से इस बार बार केवल बयानबाजी और घोषणाबाजी होगी कि पुलिस में हम पैंसठ हजार भर्ती करने जा रहे हैं, एलटी के विज्ञापन निकालने जा रहे हैं, लेकिन विज्ञापन निकलना अब मुश्किल लग रहा है। यूजीसी नेट का परीक्षा शहर स्लिप जारी कर दिया गया है और एडमिट कार्ड परीक्षा की तिथि से तीन दिन पहले जारी किए जाएंगे। परीक्षा 6 से लेकर के 14 दिसंबर तक आयोजित होगी। बीपीएससी की सूचना है कि सरकार के निर्देशों के अनुसार आएगा पूरक रिजल्ट, क्योंकि मांग की जा रही है कि चालीस हजार पदों पर पूरक रिजल्ट आए, लेकिन चालीस हजार पदों पर नहीं आएगा, केवल सैंतालीस सौ पदों पर ही पूरक रिजल्ट आएगा, यानी प्रतीक्षा सूची जारी होगी। कोर्ट अब बहुत सख्त हो गई है, साल्वरों को कोई छूट नहीं दी जा रही है और परीक्षाओं में जो भी भ्रष्टाचार करते हैं शिक्षा माफिया, अब कोई भी बरवत नहीं की जाएगी। लिखा है सम्मिलित ग्राम पंचायत अधिकारी जो वीडियो का एग्जाम हुआ था उसकी बात हो रही है, मैं अपनी जगह दूसरे को बैठाने के आरोपी प्रवीण प्रवीण कुमार सिंह की जमानत अर्जी भ्रष्टाचार निवारण अधिनियम की विशेष अदालत ने खारिज कर दिया है। जमानत का विरोध करते हुए अदालत को बताया गया कि सम्मिलित ग्राम पंचायत अधिकारी, ग्राम विकास अधिकारी एवं समाज कल्याण पर्यवेक्षक प्रतियोगितात्मक परीक्षा 2018 का केंद्र bright career school Mallupur new Haiderganj Lucknow में था। इस परीक्षा में अभ्यर्थी प्रवीण कुमार सिंह के स्थान पर अन्य व्यक्ति को परीक्षा देते हुए पाया गया, जिसे बायोमेट्रिक टीम के प्रभारी अभितोज सिंह के द्वारा पकड़ा गया। तो अब कोर्ट बहुत सख्त हो गई है, इसलिए कोई भी विद्यार्थी गलत काम में सम्मिलित ना हो, अब जमानत वमानत नहीं होती। कृषि सहायक भर्ती का विज्ञापन जल्द, कृषि मंत्री, इसके बारे में मैंने कल देर रात को वीडियो भी बनाया था। लिखा है कृषि मंत्री सूर्य प्रताप शाही ने कृषि प्राविधिक सहायक भर्ती का विज्ञापन जल्द निकालने के निर्देश दिए हैं। विज्ञापन जारी होने में हो रहे विलंब को लेकर के कृषि मंत्री सूर्य प्रताप शाही ने शुक्रवार की शाम अधीनस्थ सेवा चयन आयोग के अध्यक्ष प्रवीर कुमार, सचिव अवनीश सक्सेना एवं कृषि निदेशक राजशेखर समेत विभागीय अधिकारियों के साथ में बैठक। तदर्थ शिक्षकों को मानदेय पर रखने की तैयारी है और प्रदेश के सहायता प्राप्त एडेड माध्यमिक विद्यालयों के 2000 से अधिक तदर्थ शिक्षकों को शासन की ओर से मानदेय पर रखने की तैयारी। आज के लगभग सभी समाचार पत्रों में इसके बारे में जानकारी दी गई है। इन लोगों ने कल एक बहुत बड़ा प्रदर्शन किया था विधानसभा में और, और के पास, और विधानसभा में भी कई विधायकों ने इनके पक्ष में आवाज भी उठाई थी। और विद्यार्थी मांग ये कर रहे थे कि तदर्थ शिक्षकों की नियुक्तियां अब रद्द हो गई हैं सुप्रीम कोर्ट के द्वारा और इन पदों को नई भर्ती में जोड़ा जाए, जबकि ऐसा नहीं हो पाया और अब ऐसा लगता नहीं है कि तदर्थ के पद नई भर्ती में जुड़ पाएंगे। उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग ने स्टाफ नर्स यूनानी पुरुष महिला भर्ती का जो विज्ञापन है वो जारी किया है। इसके पहले staff nurse allopath, staff nurse Ayurveda का विज्ञापन निकल चुका है, जिसकी परीक्षा होने जा रही है। और यहाँ पर लिखा है कि इस परीक्षा का विस्तृत विज्ञापन 4 दिसंबर को आयोग की वेबसाइट पर उपलब्ध रहेगा, जिसमें ऑनलाइन आवेदन करने की प्रक्रिया, शुल्क जमा करने की प्रक्रिया, जाति प्रमाण पत्र प्रोफार्मा, प्रारंभिक प्रमुख परीक्षा के विषय, पाठ्यक्रम, परीक्षा केंद्रों, जिलों के नाम इत्यादि विवरण उपलब्ध रहेंगे। तो 4 दिसंबर से आवेदन शुरू होंगे और 4 जनवरी इसकी लास्ट डेट है। ये देखिए, तो विस्तृत जानकारी जो ये नोटिफिकेशन 4 तारीख को जारी होगा उसमें मिलेगी। फर्जीवाड़ा की एक और शिकायत है, ये दिल्ली की है। दिल्ली अधीनस्थ सेवा चयन बोर्ड के जरिए नियुक्ति में फर्जीवाड़ा हुआ था और लिखा कि 50 कर्मी बर्खास्त किए जाएंगे।
तिहाड़ जेल में नियुक्तियों में फर्जीवाड़े का खुलासा होने पर जेल प्रशासन ने बड़ी कार्रवाई करते हुए नौ सहायक अधीक्षक सहित तो पचास जेल कर्मियों को नौकरी से बर्खास्त कर दिया है। यह कार्रवाई इनके बायोमेट्रिक व फोटो में विसंगति मिलने के बाद की गई। दिल्ली अधीनस्थ सेवा चयन बोर्ड के जरिए भर्ती हुए बर्खास्त कर्मी 2020 से विभिन्न पदों पर कार्य कर रहे थे। अधिकारियों ने बताया कि इसमें इनमें सहायक अधीक्षक के अलावा उनतालीस वार्डर और दो मेट्रन के पद की जिम्मेदारी संभाल रहे थे। अगली सूचना RO ARO की है, उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग की भर्ती की। लिखा है RO ARO प्री में ही छट जाएंगे निन्यानवे प्रतिशत अभ्यर्थी, दस लाख उनहत्तर हजार सात सौ पच्चीस छात्रों ने फॉर्म भरे हैं। एक पद के मुकाबले पंद्रह गुना विद्यार्थी पास होंगे मेंस के लिए। लिखा हुआ है कि नियम यह है कि प्रारंभिक परीक्षा के परिणाम के पहले पहले अगर कुछ पद आते हैं, अधियाचन आते हैं, तो उन पदों को, ये देखिए लिखा अधियाचन मिलता है तो उससे संबंधित भर्ती में शामिल कर लिया जाता है। अगर नए पदों को अधियाचन मिलता है तो कुछ पद बढ़ जाएंगे, अभ्यर्थियों को थोड़ी सी राहत मिल जाएगी। तो जितने पद हैं आप लोग इसी को टारगेट करके पद बढ़ सकते हैं, इसके, इसमें इससे इनकार नहीं किया जा सकता है, निश्चित तौर पर बढ़ सकते हैं। आ, लेकिन जितने पद हैं आप इन्हीं को टारगेट करके अपनी तैयारी पूरी करें, समय बहुत कम बचा हुआ है।